क्लास नाइन का सेल्फ असेसमेंट टू स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें पहले वाला जो क्वेश्चन है इसमें बोल रहा है what is the value of this, तो ये वाला जो है इसका वैल्यू पूछ रहा है। तो minus three whole to the power minus four, तो माइनस फोर है मतलब क्या हो गया, इसको जब ये इन्वर्स में है तो ये नीचे आ जाएगा तो प्लस फोर आ जाएगा, minus three whole to the power four आ गया, ठीक है। ये जब ये क्यूब करेंगे, ये इवन नंबर है पावर में, तो ये माइनस पॉजिटिव आ जाएगा, तो finally three to the power four हो गया, तो वन बाई एट्टी वन आ रहा है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट में बोला है what is the coefficient of x the exponential, इसमें एक्स का कोफिशिएंट पूछ रहा है। तो ये पहले तो हम लोग ओपन कर लेते हैं क्यूब का फॉर्मूला से। तो ये क्यूब का फॉर्मूला अगर एक्स क्यूब हो गया, three into x square into three plus three into x into three square plus three cube, तो एक्स क्यूब हो गया, इधर हो रहा है नाइन एक्स स्क्वायर प्लस इधर हो रहा है nine twenty seven x plus x cube, ये ट्वेंटी सेवन तो मतलब ये ट्वेंटी सेवन ही आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर x का कोफिशिएंट पूछ रहा है, तो x का कोफिशिएंट ये x है, इसका कोफिशिएंट क्या है ट्वेंटी सेवन, ठीक है, तो आंसर ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट। अच्छा और मैं बोल रहा है in the expression what is the coefficient of x, x का कोफिशिएंट पूछा है, तो यहाँ पर भी सेम चीज़ है, x का कोफिशिएंट क्या आ जाएगा, x का कोफिशिएंट प्लस हाफ, ठीक है, पॉजिटिव हाफ, ये कोफिशिएंट है। अच्छा यहाँ पर प्लस बोल माने एक्चुअली ट्वेंटी सेवन बोलने से ही हो जाता है, माइनस बोलने से, माइनस आने से माइनस बोलना पड़ता है, तो पॉजिटिव मतलब हाफ बोलने से ही हो जाएगा। कोफिशिएंट ऑफ एक्स, एक्स का कोफिशिएंट यही आ गया, ठीक है। अच्छा इसमें क्या बोल रहा है, if A P B N C Q D, A P B ये वाला और सी क्यू डी ये वाला, ये दोनों पैरेलल लाइन है, ये दोनों पैरेलल लाइन है, ठीक है। Then the name of the figure from by the bisector of angle A P Q, A P Q इसका बाइसेक्टर और A B P Q, B P Q इसका बाइसेक्टर और C Q P, C Q P इसका बाइसेक्टर और इसका बाइसेक्टर माने P Q D, P Q D, P Q D इसका बाइसेक्टर। ये जो बाइसेक्टर है इसका जो फिगर आ रहा है ये क्या है, ये पैरेललोग्राम है, ठीक है। कैसे होगा पैरेललोग्राम, आ, ये जो हम लोगों का ये पैरेलल ये पैरेलल है, तो ये जो दोनों पैरेलल है और ये ये जो ट्रांसवर्स है, तो यहाँ पर अगर माने ये बाइसेक्टर होता है, मतलब ये वाला और ये वाला हाफ है, तो इधर भी ये वाला ये वाला हाफ है, तो टोटल जो एंगल है इसका हाफ इधर है इधर हाफ है, तो ये टोटल एंगल कितना है, टोटल 180 है, तो उसका हाफ इधर और हाफ इधर चला गया तो बाकी हाफ हाफ पड़ा रहा, पड़ा रहा, मतलब ये क्या होगा 90 हो गया, ये एंगल जो 90 हो गया। सेम चीज़ ये भी 90 हो गया। ये दोनों अगर 90 होता है तो दोनों साइड का ये पैरेलल ये होता है और ये पैरेलल ये होगा, ठीक है, तो उसके हिसाब से ये पैरेललोग्राम होता है, ठीक है, ओके। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। नंबर फोर में बोल रहा है if a linear equation has solution, ये तीन सॉल्यूशन है, then what is the standard form of the linear equation. अच्छा, कोई लीनियर इक्वेशन का स्टैंडर्ड फॉर्म जो है वो होता है a x plus b y plus c is equal to zero. तो ये दोनों में ये तीन सॉल्यूशन दिया है, तो पहले जीरो जीरो बैठाते हैं तो उसमें ये ठीक रहेगा, जल्दी हो जाएगा। जीरो जीरो को सेटिस्फाई करेगा तो जीरो जीरो सेटिस्फाई करने से क्या आएगा, ए इंटू जीरो, माने एक्स भी जीरो है वाई भी जीरो है, b into zero plus c is equal to zero, मतलब क्या हो गया, इधर तो जीरो हो गया plus c is equal to zero, finally c equal to zero हो गया। तो ये इक्वेशन में अगर सी को जीरो बैठाते हैं तो a x plus b y is equal to zero आएगा, ठीक है। तो दूसरा कोई भी एक इक्वेशन इसमें बैठाते हैं तो क्या आ जाएगा, देखिए ये सॉल्यूशन इसमें बैठाते हैं तो आ जाएगा कितना, minus two a plus two b is equal to zero, इधर से two a equal to two b आ जाएगा, दो दो कट गया तो ए इक्वल टू बी, मतलब क्या हो गया, दोनों का कोफिशिएंट एक ही है, दोनों ही ए है, तो ये दोनों ए है तो इसमें बैठाते हैं, इस इक्वेशन में दोनों को ए बैठाते हैं, माने ये इक्वेशन लास्ट में ये इक्वेशन आया था तो इसमें ए के जगह बी या बी के जगह ए बैठाते हैं, तो बी बैठा देते हैं, तो b equal to zero, b common ले लिया, x plus y is equal to zero, तो finally x plus y equal to zero. तो ये आपका इक्वेशन आ गया, ये इक्वेशन आपका आ गया जो इस पॉइंट को सेटिस्फाई करेगा। देखिए ये माइन माने ये तो आंसर हो गया x plus y equal to zero, तो इसमें अगर माइनस टू टू बैठाएंगे तो जीरो आएगा, जीरो जीरो बैठाएंगे तो जीरो ही आएगा, टू माइनस टू बैठाने से भी जीरो आएगा, ठीक है। तो ये स्टैंडर्ड फॉर्म हो गया, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट इसमें बोल रहा है what is the general form of point of x axis. तो कोई भी एक्स एक्सिस क्या हो गया, ये वाला एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है। तो एक्स एक्सिस बोला है what is the general form of point of the x axis. X axis का एक्स एक्सिस में कोई पॉइंट होगा उसका इक्वेशन क्या होगा, मतलब जनरल फॉर्म, ठीक है। तो वाई एक्सिस का जनरल फॉर्म क्या होता है, एक y equal to zero, x का y इक्वल टू जीरो आता है और वाई एक्सिस का x इक्वल टू जीरो आता है। तो यहाँ का आंसर यही आ जाएगा। मतलब क्या हो गया, ये एक्स माने बोल रहा है what is the general form of point of the x axis. X axis में कोई भी माने पॉइंट हो जाए, समझ लीजिए यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, जहाँ भी कोई पॉइंट है उसका equation y equal to zero आएगा। मतलब क्या हो गया, एक्स का इस माने ये जो इक्वेशन है इसका मतलब है x plus y equal to zero अगर करते हैं तो x का कोई भी वैल्यू होगा तो ये जीरो आएगा। मतलब क्या हो गया, माने y इक्वल टू जीरो, माने ये जो x का वैल्यू जो भी है, x का हो, समझ लीजिए एक है, दो है, ये मत लिखिए, माने एक्चुअली x का वैल्यू एक दो तीन चार जो भी है, माइनस टू माइनस थ्री ऐसा जो भी है, लेकिन y इक्वल टू जीरो, तो ये y x axis का इक्वेशन जो होता है वो y इक्वल टू जीरो होता है, मतलब y ऑलवेज जीरो रहेगा, x इधर उधर हो सकता है। मतलब ये जो पॉइंट है ये क्या हो जाएगा, x इक्वल टू समझ लीजिए ये दो है, तो दो ऊपर नीचे गया नहीं, इस एक्सिस के ऊपर ही है, तो y इक्वल टू जीरो आएगा। फिर यहाँ पर आ गया माइनस वन, लेकिन y इक्वल टू जीरो, तो फाइनली बोलते हैं एक्स एक्सिस के ऊपर कोई भी इक्वेशन हो तो उसका value y equal to zero होता है, ठीक है। अच्छा, इसमें क्या बोल रहा है, A B parallel C D parallel E F, A B parallel, ये तीन पैरेलल ठीक है। आ, फिर बोल रहा है P Q parallel R S, P Q, P Q parallel R S, ठीक है। तो ये वाला बोल दिया ट्वेंटी फाइव, ये वाला सिक्सटी, तो पूछ रहा है Q R S, Q R S, Q R S मतलब ये वाला एंगल पूछ रहा है, ये वाला। अच्छा, ये अगर पैरेलल है, ये भी पैरेलल है, मतलब क्या, ये अगर टोटल टानते हैं, माने ये टोटल अगर करेंगे तो ये जो एंगल है, माने ये जो एंगल है, ये एंगल इसके संग इक्वल है, ठीक है, इसके संग इक्वल है। फिर ये जो एंगल है इसके संग इक्वल है, इसके संग, माने ये पैरेलल ये, ये अगर ट्रांसफर, माने ये और ये तीनों ही इक्वल होगा। तो इसका मतलब क्या हो गया, एक मिनट, ये सिक्सटी है, ये तो ये तो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल है, ये भी ट्वेंटी फाइव है, ठीक है। ये दोनों ट्रांस, ये पैरेलल है, ये ट्रांसवर्स है, तो ये एक्यूट।
अल्टरनेट एंगल हो गया, तो ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव ये वाला ट्वेंटी फाइव है, तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा, ये एंगल और नहीं, ये, ये अगर बढ़ा, बढ़ाते हैं इसको अगर आ, ऐसे करेंगे तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा, तो ये एंगल कितना हो जाएगा, ये स्टेट है तो ये सिक्सटी है तो मतलब ये वन ट्वेंटी है, तो ये भी वन ट्वेंटी होगा, ये और यहाँ ये ट्वेंटी वन ट्वेंटी होगा, तो इधर हो गया ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव और इधर वाला हो गया वन ट्वेंटी, तो दोनों मिला के जो है वही ये एंगल का वैल्यू आएगा फाइव फोर वन, ठीक है। तो ये इसका वन फोर फाइव आ जाएगा, ठीक है। अच्छा फिर नेक्स्ट में करते हैं। अच्छा इसमें क्या बोल रहा है, to which linear equation does the graph represent, ये equation the which linear equation does the graph present, हाँ तो ये तो ऊपर वाला ही जो पॉइंट दिया था ये तो जीरो जीरो है, ये वाला दो कॉमा दो है और एक तो minus two comma minus two है, तो ये इससे कौन सी वाला लीनियर इक्वेशन आएगा, तो वही बात हो गया x plus y is equal to x plus माने a x plus b y plus c equal to zero, तो ये जीरो जीरो बैठाने से जीरो जीरो बैठाने से क्या आ रहा है, ए प्लस इधर जीरो हो गया, इधर जीरो हो गया, plus c equal to zero, मतलब सी इक्वल टू जीरो हो गया। तो फाइनली हम लोग a x plus b y is equal to zero ये बोल, बोल सकते हैं। तो अभी ये पॉइंट इसमें बैठाते हैं तो टू ए आ जाएगा और टू बी आ जाएगा, कौन सी प्लस बैठाया इक्वल टू जीरो, ताहले a equal to minus two b, ये कट गया तो a equal to minus b आ रहा है, तो ये हम लोगों को a equal to minus b आ रहा है। तो फाइनली इसमें अगर बैठाएंगे a x plus b y equal to zero, इसमें a equal to minus b बैठा देते हैं तो बी कॉमन ले लिया, फाइनली माइन, माइनस बी नहीं शुधु बी कॉमन ले लेते हैं, बी कॉमन ले लिया तो वाई पहले लिख देता है y minus x equal to zero, तो इधर वो, वो माने बी इक्वल टू इधर चला के जग गया तो finally y minus x equal to zero, तो ये दोनों को उधर लेने से ये फाइनली इक्वेशन आ गया, ठीक है। ये सेटिस्फाई करेगा दोनों को ही, ये सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। Which of the linear equation does the graph represent, तो ये ग्राफ जो है वो x minus y equal to zero ये रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। ये लीनियर इक्वेशन रिप्रेजेंट कर रहा है। अच्छा, इसमें क्या बोला, draw the graph of y equal to zero, y equal to six, तो कोई भी ऐसे ग्राफ है इसमें y इक्वल टू सिक्स बोल दिया, तो y इक्वल टू सिक्स मतलब क्या हो गया, ये तो एक्स एक्सिस हो गया, और ये वाई एक्सिस हो गया। तो y equal to six plus six मतलब एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पर छः, तो ये छः है, माने ये छः मतलब जीरो कॉमा सिक्स है ये। तो फाइनली ये जो लाइन है ये इसका इक्वेशन का ग्राफ हो गया y इक्वल टू सिक्स। ये माने ये जो लाइन है ये वाला line y equal to six है। अच्छा नेक्स्ट में क्या बोल रहा है, बोला है टू साइड ऑफ ट्रायंगल, ये वाला बोल दिया two side, its semi perimeter is इतना, then what is the third side of the triangle. अच्छा कोई भी ट्रायंगल है इसका तीन साइड बोल दिया, ये चौदह इधर समझ लीजिए, ये वाला हम लोगों को मालूम नहीं, ये एक्स पकड़ लिया। तो सेमी सर्कल मतलब क्या, एस हम लोग निकलते थे इसका ट्रायंगल का आ, अगर आ, एरिया निकलना निकलना था तो इसके लिए स्केलिन ट्रायंगल का जो ये हम एरिया निकलते थे तो एस से निकलते थे, वही सेमी सर्कल सेमी पेरीमीटर हो गया। तो एस क्या था, A plus B plus C by two. तो यहाँ पर ए और बी क्या है, thirteen fourteen plus x by two equal to S कितना दे दिया, अठारह दे दिया। तो फाइनली इधर चलाया thirty six is equal to, और ये दोनों प्लस कर देते हैं, कितना आएगा सेवन टू प्लस एक्स। तो finally x equal to thirty seven minus twenty seven equal to आ रहा है नाइन, ठीक है। तो इसका वैल्यू हो गया नाइन, ठीक है। ये थर्ड जो थर्ड साइड है इसका वैल्यू हो गया नाइन सेंटीमीटर, ठीक है। अच्छा एक बार देख लेते हैं, अठारह तो इधर छत्तीस, छत्तीस से अगर अठारह तो इधर चार और उधर पाँच, नहीं आ रहा है, हाँ ठीक है नाइन आ रहा है, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट इसमें क्या बोल रहा है, single abscissa and sine of abscissa and ordinate of the point in the second quadrant are. अच्छा सेकेंड क्वाड्रेंट क्या हो गया, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकंड क्वाड्रेंट, तो ये सेकंड क्वाड्रेंट है, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये थर्ड क्वाड्रेंट है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट है। तो सेकंड क्वाड्रेंट में एब्सिसा क्या हो जाएगा, एब्सिसा तो ये वाला, ये वाला माइनस होगा और ऑर्डिनेट हो जाएगा ऊपर वाला, मतलब ये लेफ्ट और इधर, तो मतलब यहाँ पर कोई पॉइंट होगा तो इसका पहले वाला माइनस होगा, एक्स का जो वैल्यू है वो माइनस होगा और दूसरा जो वाई का वैल्यू है वो प्लस होगा, ठीक है। Quadrant are minus plus respectively, ठीक है। अच्छा इसमें क्या बोल रहा है, the length of each side of equilateral triangle having area इतना। अच्छा इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब क्या हो गया, हर साइड इक्वल है, तो साइड समझ लीजिए ए ए है, ठीक है। तो हम लोगों को एरिया बोल दिया, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया क्या है, root three by four A square equal to ये वाला बोल दिया, ठीक है। तो फाइनली हम लोग क्या करेंगे, ए स्क्वायर इक्वल टू क्या आएगा, Root three into four by root three, तो रूट थ्री रूट थ्री कट गया, तो finally a square equal to nine into four आ गया, तो ए इक्वल टू आ जाएगा root over nine into four, तो ये तीन निकल के आया, ये दो, मतलब सिक्स हो गया। तो हर साइड का वैल्यू क्या हो जाएगा, लेंथ ऑफ द साइड, तो लेंथ ऑफ द साइड क्या हो जाएगा, सिक्स, सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है, ओके। चलो नेक्स्ट वाला, इसमें क्या बोल रहा है, ऑन डिवाइडिंग ये by y what is the remind remainder do we get. तो इसमें बोल रहा है वाई से इसको डिवाइडेड करने रिमाइंडर क्या आएगा, तो वाई को डिवाइडेड कर देते हैं ये वाई से, five y cube minus two y square minus seven y plus one. Y से करने से पहले फाइव वाई स्क्वायर दे दिया तो आ गया कितना, फाइव वाई क्यूब, फिर माइनस टू वाई वाई से डिवाइडेड किया तो आ जाएगा टू वाई स्क्वायर, फिर माइनस सेवन से किया माइनस सेवन वाई, मतलब यहाँ पर एक बार पाट पाट कर देते हैं ना, ठीक रहेगा। ये किया तो ये जीरो आ गया, माइनस टू वाई स्क्वायर आ गया, तो फिर माइनस टू वाई कर दिया तो माइनस टू वाई स्क्वायर आ गया, फिर minus seven minus seven y आ गया, यहाँ माइनस सेवन बैठाया तो माइनस सेवन वाई आ गया, फिर वन आया, तो रिमाइंडर यहाँ पर वन आ रहा है, ठीक है। रिमाइंडर कितना है, रिमाइंडर वन आएगा, ठीक है, तो वन है इसका रिमाइंडर। अच्छा नेक्स्ट फैक्टराइज बोलছে, फैक्टराइज करने के लिए तो ये वाला तो नॉर्मल है, इसको रहने दीजिए। फैक्टराइजेशन इसको a plus b whole square form से डिवाइडेड करते हैं। ए प्लस बी फॉर्मूला क्या था, a plus b whole square का a square plus two a b plus b square, तो इसके ऐसे भगा रहा है, तो twenty five x square minus one plus इसको ये फॉर्मूला में दे रहे हैं, तो a square plus two into five one into five x plus five x इसका होल स्क्वायर, तो finally twenty five x square minus one minus one plus one minus दस x plus twenty five x square, तो ये तो कट गया, तो फाइनली ये दोनों मिला के fifty x square minus ten x, यहाँ से दस कॉमन ले लेते हैं, एक्स भी कॉमन लेते हैं, तो फाइव एक्स माइनस वन आ जाएगा। यही फैक्टराइजेशन है, ठीक है, इसका यही फैक्टराइजेशन है। अच्छा इसके बाद इसमें बोल रहा है find the value of k if ये इक्वल टू ए के का वैल्यू निकालने बोल रहे हैं, तो ये इसको सेटिस्फाई करेगा, बोले x का वैल्यू ये है, ये, तो x का वैल्यू दे दिया टू और y का वैल्यू दे दिया वन, तो इसमें बैठा था two into one sorry two into two into three into one equal to k, तो finally four plus three equal to seven आ जाएगा, तो के इक्वल टू आ गया सेवन, तो के का वैल्यू आ गया सेवन, ठीक है। अच्छा इसमें क्या बोल रहा है, अच्छा इसमें क्या बोल रहा है, find the difference solution of the equation. अच्छा find the difference solution of the equation, find two difference, और दो डिफरेंस सॉल्यूशन इस इसका निकालने बोल रहे हैं। तो ये जो इक्वेशन है इसका दो सॉल्यूशन, मतलब एक्स का एक ठो आएगा और वाई का, ये क्या क्या वैल्यू आएगा, दो सॉल्यूशन निकालने बोल रहे हैं। तो एक्स का अगर एक निकलते हैं, एक एक्स में अगर वन बैठाएंगे तो क्या आ जाएगा, three into one plus y is equal to nineteen, मतलब वाई इक्वल टू आ जाएगा नाइनटीन माइनस थ्री हो जाएगा सिक्सटीन, तो वन कॉमा सिक्सटीन एक तो सॉल्यूशन हो गया। फिर इसमें दो बैठाते हैं, दो, तो दो बैठाने से सिक्स आ जाएगा, उधर जाने से थर्टीन आ जाएगा, ठीक है। ये दो सॉल्यूशन हो गया, इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ओनली दो ही सॉल्यूशन निकालने बोल रहा है, तो दो सॉल्यूशन ये ये दोनों निकल गया, ठीक है। अच्छा थर्टीन में क्या बोल रहा है, थर्टीन में बोल रहा है in the given figure A B D C, A B और डी सी इक्वल है, ठीक है, ये दोनों इक्वल बोल दिया, ठीक है। अच्छा इसके बाद angle A B D, A B D ये वाला ये वाला इक्वल बोल दिया, ठीक है। Which congruent rule would you apply to prove, दोनों ये सिमिलर सिमिलर कॉन्ग्रेंट प्रूव करने के लिए और क्या आएगा, तो ये वाला ये वाला इक्वल बोल दिया, ये एंगल ये एंगल इक्वल बोल दिया, दोनों हम लोगों को बोल दिया है, साइड और एंगल बोल दिया, तो और क्या इसका इक्वल आएगा, ठीक है, कॉन्ग्रेंट करने से। तो ये कॉमन साइड पकड़ लेते हैं, तो एक तो और साइड आ जाएगा, तो फाइनली क्या आ जाएगा, साइड एंगल साइड से आ जाएगा क्या, ये दोनों तो दे दिया, A B is equal to D C और ये दोनों दे दिया, और ये एंगल दोनों दे दिया, A B D is equal to angle C D B और एक ठो डी बी कॉमन, माने बोथ एंगल में, बोथ ट्रायंगल में है, ठीक है। तो फाइनली ये दोनों होने से by S A S theorem angle triangle A B D congruent triangle C D B होगा, ठीक है।
अच्छा, इसके बाद ये नंबर फोर्टीन में बोल रहा है एक्सप्रेस द रैशनल नंबर, इसको पी क्यूब फॉर्मेट में निकालने के लिए। तो ये इसका मतलब हो गया, इसका ये वैल्यू है, ये बार है, मतलब ये कॉन्टिन्यूस है, तो हम लोग इसको एक्स पकड़ लेते हैं। तो एक्स पकड़ने के बाद ये नाइन नाइन दो तीन लिखते लेते हैं, ठीक है। फिर इसको एक दस से गुण करते हैं, तो एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, एक नाइन सामने आ जाएगा, तो नाइन पॉइंट नाइन नाइन, ठीक है। ये दो ही लिखते हैं और ये ऐसे ही लिखते हैं, ठीक है। अच्छा, ये डॉट डॉट है, ये भी डॉट डॉट है। तो इसके बाद ये वन नंबर दे देते हैं, इसको टू दे देते हैं, तो माइनस वन माइनस टू करते हैं, तो फाइनली क्या आ जाएगा, ten x equal to nine point nine nine dot dot dot, और इधर x equal to point nine nine dot dot dot. तो माइनस करते हैं तो इधर नाइन एक्स आ जाएगा, इधर आ गया नाइन, तो फाइनली एक्स इक्वल टू आ जाएगा नाइन बाई नाइन, ठीक है। ये काटने से वन बाई वन आ गया, मतलब वन ही है, तो ऐसे ही रख दीजिएगा क्योंकि पी क्यू फॉर्मेट बोला, तो पी क्यू फॉर्मेट में वन बाई वन आ जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। इसमें क्या बोल रहा है, कैलकुलेट द वैल्यू. अच्छा, यहाँ पर एट एट्टी थ्री का क्यूब प्लस सेवेंटी का क्यूब और नीचे एट्टी थ्री का square minus eighty three into seventeen plus seventeen cube square. तो हम लोगों का फॉर्मूला क्या था, A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या था, A cube A cube plus B cube, A plus B A square minus A B plus B square, ये फॉर्मूला था। तो यही हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे। इसका जो फॉर्मूला है तो ऐसे ही आ जाएगा ए क्यूब बी क्यूब का ए प्लस बी, पहले ए प्लस बी आएगा, फिर आ जाएगा ए स्क्वायर, मतलब एट्टी थ्री का square minus eighty three into twenty seven seventeen plus seventeen का स्क्वायर बाई नीचे में eighty three square minus eighty three into seventeen plus seventeen square. अच्छा, ये दोनों कट गया, तो फाइनली ये दोनों ऐड करने से सौ आएगा, ठीक है, थ्री, हाँ ठीक है, तो ये आंसर आ जाएगा। अच्छा, सिक्सटीन में क्या बोल रहा है, आ, ये वाला बोल दिया फोर्टी, ये वाला वन ट्वेंटी, पूछ रहा है A C A C B D, C B D, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल पूछ रहा है। अच्छा, हम लोग का ये वन ट्वेंटी है, ठीक है, ये 120, ये 40, तो ये जो, ये जो कॉर्ड है इसके ऊपर ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा तो ये भी 40 आ जाएगा। तो ये 40 होने से ये 125, तो ये 120, तो ये कितना आ जाएगा 120 प्लस 40 हो जाएगा 160। तो 180 से अगर डिवाइड माइनस करेंगे तो 20 आ जाएगा, तो ये वाला आ जाएगा कितना 20। तो यही आंसर है, ठीक है। ये एंगल 20 हो गया, 20 डिग्री, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। इसमें क्या बोल रहा है, what is the coefficient of x, तो इसको पहले मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आ जाएगा कितना x square plus x a plus x b plus a b. तो यहाँ से एक्स, एक्स कॉमन ले लेते हैं, तो एक्स कॉमन लेने से एक्स ए प्लस बी आ जाएगा, इधर ए बी। तो फाइनली एक्स का कोफिशिएंट पूछा है, तो एक्स का कोफिशिएंट क्या आ जाएगा a plus b, a plus b coefficient आ जाएगा, यही आंसर है, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट क्या बोला है, write S A S congruence rule of two triangle. Two triangle का write A S A congruence rule for two triangle. तो दोनों ट्रायंगल का ये जो रूल है ये पूछा है। तो समझ लीजिए ऐसे अगर दो ट्रायंगल होगा ए बी सी और डी ई एफ, तो angle side angle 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 side angle, तो ये दोनों एंगल समझ लीजिए इक्वल है और ये दोनों साइड इक्वल है, तो ये दोनों कॉन्ग्रेंट होगा। तो कॉन्ग्रेंस होने के लिए angle A equal to angle D होना पड़ेगा and A B equal to D E होना पड़ेगा और angle B is equal to angle E होना पड़ेगा, तभी ए ए एस ए ये रूल से हम लोग बोल पाएंगे ये कॉन्ग्रेंट है, टू ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट, ठीक है। अच्छा इसके बाद बोल रहा है क्या, अच्छा इसमें बोल रहा है क्या, what do you, what do we call a triangle if angles are in the ratio. अच्छा ये रेशियो में एंगल है, मतलब क्या हो गया five x plus three x plus seven x is equal to one eighty. तीनों एंगल का सम कितना होता है वन एट्टी, तो ये ऐड करने से fifteen x equal to one eighty आ रहा है, तो एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा एट्टीन बाई फिफ्टीन, तो आ रहा है वन टू, ठीक है। तो एक्स का वैल्यू ट्वेल्व आ गया, तो मतलब हो गया एक तो फाइव इंटू ट्वेल्व, एक तो थ्री इंटू ट्वेल्व, एक तो सेवन इंटू ट्वेल्व, तो सिक्सटी आ गया, ये फोर्टी एट और इधर आ रहा है बयालीस सात सत्तर छः बारह छः बारह बहत्तर सात बारह चौरासी, एट्टी फोर, एट्टी फोर आ रहा है, एट्टी फोर नहीं, सात, ये बारह, तीन बारह, ये थर्टी सिक्स होगा ये वाला, और ये वाला आ जाएगा छः तो सात चौरासी, एट्टी फोर, ये सब मिला के वन एट्टी हो रहा है, तो ज़ीरो और इधर फोर बारह, हाँ ठीक है। तो ये तीन एंगल आ गया, तो इसको हम लोग एक्यूट एंगल भी बोल सकते हैं, एक्यूट एंगल ट्रायंगल भी बोल सकते हैं, और तो एक्यूट एंगल ट्रायंगल हो सकता है, acute A C U T E acute angle triangle, और ये हो सकता है ऑटो, या इसको स्केलिन ट्रायंगल बोलेंगे, ठीक है, स्केलिन ट्रायंगल, स्केलिन ट्रायंगल, ठीक है, acute angle triangle, angle triangle, angle, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट में क्या बोल रहा है, in the adjoining figure A B C parallelogram, तो एक तो A B C parallelogram draw कर लेते हैं, A B C D parallelogram in which B D B A D, B A D ये वाला बोल दिया सेवेंटी फाइव, एक्चुअली उल्टा हो गया, uh, ये छोटा एंगल होने से ठीक रहता, तो नाम ऐसे दे देते हैं, uh, ये वाला, ये वाला नीचे दे देते हैं ए बी सी डी, तो ये वाला बी डी ए डी ये वाला सेवेंटी फाइव हो गया, आ, तो ये आ जाएगा आपका वन हंड्रेड फाइव, मतलब ये दोनों मिला के वन नाइन्टी होता है, तो ये सेवेंटी फाइव होने से ये फाइव ज़ीरो वन, ये वन हो गया, ये सेवेंटी फाइव हो गया, ये वन ज़ीरो फाइव हो गया। अच्छा और क्या बोला है, C B D, C B D एक तो यहाँ से डायगोनल है, ये वाला बोल दिया सिक्सटी, तो ये कितना आ जाएगा वन हंड्रेड फाइव से सिक्सटी माइनस करने से फाइव आ रहा है, इधर फोर, तो ये फोर्टी फाइव आ गया। अच्छा हम लोगों को पूछा है find the B D C, B D C ये वाला एंगल पूछा है, ये वाला, तो ये, ये पैरेलल है क्योंकि ये पैरेललोग्राम है, तो ये ट्रांसवर्स है, तो ये एंगल जितना होगा ये उतना होगा, तो ये फोर्टी फाइव है, ये भी फोर्टी फाइव होगा, तो मतलब फोर्टी फाइव हो गया ये वाला एंगल, ये वाला फोर्टी फाइव आ जाएगा, ठीक है। बी डी सी ये वाला B D C, B D C, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट क्या बोल रहा है, If A B equal to twelve, B C equal to sixteen and A B is perpendicular to B C, तो देखते हैं बी सी ये बोल दिया, perpend A B, A B is perpendicular, तो यहाँ पर ए बी है, A B perpendicular to B C और ए बी बोल दिया ट्वेल्व, ये वाला बी सी बोल दिया sixteen. Then find the radius of circle passing through the point A B C. यहाँ से ऐसे कुछ सर्कल जा रहा है, इसका हम लोगों को रेडियस पूछा है। तो ये जब आ, ये 90 डिग्री हो रहा है मतलब क्या है, ये रेडी ये डायमीटर है, ठीक है जी, डायमीटर है, तो ये सेंटर आ जाएगा। तो सेंटर मतलब ये आधा और ये आधा, तो ये राइट एंगल ट्रायंगल है क्योंकि 90 डिग्री बोल दिया, परपेंडिकुलर है, तो इसका स्क्वायर प्लस इसका square equal to A C square. तो ए सी स्क्वायर क्या हो जाएगा, A C equal to root over twelve square plus sixteen square. तो फाइनली ये वन फोर फोर है और सिक्सटीन को करने से कितना आ रहा है, सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन छः तीन नौ, इधर one six six five two two five six, इसको ऐड करने से आ रहा है ज़ीरो ज़ीरो फोर, मतलब ट्वेंटी, ट्वेंटी आ गया total, A C equal to twenty आ गया। तो आधा हो जाएगा रेडियस, हम लोगों को radius find the radius, radius हो जाएगा आधा, तो रेडियस हो जाएगा डायमीटर बाई टू, डायमीटर आया था twenty by two equal to ten, तो टेन आ जाएगा इसका radius, radius equal to ten आ जाएगा, ठीक है, टेन सेंटीमीटर, हाँ टेन सेंटीमीटर, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट में क्या बोल रहा है, in the given figure angle A equal to twenty five, A B C, A B मतलब ये वाला ट्वेंटी फाइव है और ए सी ओ, ए सी ओ ये वाला एंगल बोल रहा है। तो हम लोगों को पता है तो सरकमफ्रेंस के ऊपर कोई एंगल जो सेंटर में एंगल होता है उससे आधा होता है, मतलब सेंटर वाला एंगल इससे डबल होगा। तो सेंटर वाला एंगल जो है angle A O C is equal to two of angle A B C आएगा, तो two into twenty five equal to fifty आ जाएगा, ठीक है, फिफ्टी डिग्री, ओके। अच्छा इसके बाद आ रहा है ट्वेंटी में, ट्वेंटी टू में बोला है टू एंगल्स, ये बोल दिया if each one of the each if each one is supplement of each the other then the value of, तो सप्लीमेंट बोला मतलब ये दोनों सप्लीमेंट है, मतलब दोनों को ऐड करने से आएगा, ये दोनों को अगर ऐड करेंगे आ जाएगा कितना, सप्लीमेंट मतलब वन एट्टी, तो ये ऐड करने से आ रहा है कितना, ये तो ए आ गया और इधर five five one one eighty, तो ए इक्वल टू आ जाएगा one eighty minus one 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 five five, तो फाइव आ गया, सिक्स मतलब टू आ गया, तो A equal to twenty five, A का वैल्यू ट्वेंटी फाइव आ गया। तो ट्वेंटी फाइव होने से क्या आ रहा है, ये ए थर्टी माइनस ट्वेंटी फाइव आ जाएगा कितना आपका फाइव आ जाएगा, और इधर आएगा one five plus two A, मतलब হচ্ছে two into twenty five equal to पचास, तो पचास और इधर तो वन सेवेंटी फाइव, तो ये दोनों को ऐड करने से वन एट्टी आ रहा है, तो finally A equal to twenty five ही है, ठीक है। अच्छा, सेक्शन टू का इसके बाद का वीडियो में करेंगे। Thank you.